स्वागत है दोस्तों चत्तिसगर न्यूज में तो एक बड़ी ख़वर सामने आई हैं। पालक ने की स्कूल में तोड़फोर फिर करदी प्राचार्य की पिटाई बच्ची को छुपाने का लगाया आरोप। विला स्पोर्ट स्कूल से बेटी को ले जाने के बाद युवक उसे फिर से खोचते हुए आ गया। उसने बच्ची को छुपाने का आरोप लगाते हुए स्कूल में हंगामा मचाया। साथ ही स्कूल में तोड़फोर भी की। इसकी शिकायत पर कोतवाली पुलिस ने जुर्म दर्च कर लिया है। तोरवा में रहने वाले निरंजन बसाक गोंड पारा के सुभानिया अंजुमन स्कूल में प्राचारे हैं। उन्होंने अपनी शिकायत में बताया कि शुक्रवार की शाम चार बजे मंगला में रहने वाला सिराज खान स्कूल आया था। उसने अपनी बेटियों शबाना, मदिना और जुबेदा की छुट्टी कराई। इसके बाद वो अपनी बेटियों को घर छोड़ाया। एक घंटे बाद वो फिर से स्कूल पहुँच गया। उसने अपनी बेटियों के संबंध में पूछा। इस पर स्कूल के करमचारियों ने उसे अपनी बेटियों को साथ ले जाने की बात कहते हुए घर जाने कहा। स्कूल कर्मियों की बातों को अंसुना करते हुए युवक वहां हंगामा मचाने लगा। उसकी हरकतों की जानकारी कर्मचारियों ने प्राचार्य को दी। इस पर प्राचार्य युवक को समझाने पहुच गए। युवक ने प्राचार्य से ही गालीक गलोच करते हुए को तोड़ दिया प्राचार्य से मार पीट और तोड़ फोर के बाद युवक वहां से भाग निकला प्राचार्य की शिकायत पर कोत्वाली पुलिस ने जुर्म दर्च कर लिया है पुलिस आरोपित युवक की तलाश कर रही है